जैहिंद हमने आपको पार्ट वन में बता दिया है यूरोपियन के आगमनों का पूरा क्रम को एकतम अच्छे धंग से मैंने आपको समझा दिया है अब पार्ट टू में समझिये कि भगवलिक खोजे किस तरह से होती है जोग्राफिकल डिस्कबरीज कैसे होते है कैसे घटना घटित होती है तो उसके पीछे का कुछन प्रिष्ट भूमी होता है तो उस प्रिष्ट भूमी को समझने से उसके परिणाम को समझने में आपको आसानी हो जाएगा और तब आपको सही-साही पता लगेगा कि यूरोपियंव भारत में किस तरह से आग है तो सबसे प पहले रोमन समराज बहुत बढ़ा समराज था उसने इस पूरे यूरोप पे आप देख रहे हैं और एसिया के कुछ पार्ट को मिला करके एक रोमन समराज था बहुत बढ़ा था और वह तिसरी सताबदी में तूट जाता है और तिसरी सताबदी में तूट के दो भाग हो जात एक हो जाता है पुर्वी रोमन समराज और यह होता है पुर्वी रोमन समराज इसको बोलेंगे पुर्वी रोमन समराज और इसको कहेंगे पुर्वी रोमन समराज आप जानते हैं कि राजधानी है Konstantini pole उसकोrichten हिंदी्क में खुश्टॣ तुनिया १ं कि अभि अगर वर्तमान में आप खोजेंगे तो यहां एक देश टर्की जिसको तुर्की होते हैं। तुर्की में ही कुश्टॣ तुनिया नाम का एक सहर है, एक बहुत एतिहासिक सहर है, वहां पे बहुत सारे लोगों ने सासन किया है, वहां गवा है, बड़े बड़े समराज्यों के अस्ठापना और पतन का, तो पूर्वी रोमन समराज जो था, वह शक्तिशाली था और उसकी राजधानी जो थी, वो कुष्टुन तुनिया थी, जबकि पस्मी रोमन समराज जो था, उसकी राजधानी रोम में थी, रोम कहा है आप जानते हैं, इटली में, इटली एक देश है, भूमद सागर में आप देखेंगे, तो इटली एक देश है, वहाँ पे रोम है, उसका एक सहर है, वह भी एतिहासिक सहर है, उसकी राजधानी थी, अब हुआ क्या कि यह जो बेस्टर्न रोमन समराज है, उसको जर्मनी के जंजातियों ने, या जर्मनी के बरबरों ने नस्ट कर दिया, 477 AD में, 477 AD में उसको नस्ट कर दिया, इसका तो काम खतम हो गया, अब आईए पुर्वी वाला छेतर में, पुर्वी का जो नस्ट हुआ है, वह नस्ट नहीं हुआ, 477 में, बलकि वह काफी दिनों तक अपना राज करते रहा, और 1453 में, एक डेट है 1453, इस डेट को आप हमेशा याद रखे रहिएगा, क्योंकि यह डेट इतिहास को बदल देता है, इत ही डेट एक एभी है, एक डेट आज से 70,000 साल पहले है था, वह भी बहुत महत्पून है, जब संग्यानात्मक करांती हुई थी, और जब मानव कल्पना करने लगा, और उस कल्पना के बदोलत उसने दुनिया को जीत लिया, उसने धरम का अविश्कार किया, उसने पैसे का निर्मान किया, कॉर्परेशन्स का निर्मान किया, यह सब होता है आज से 70,000 साल पहले जब मानव के अंदर में, उसके ब्रेन के अंदर में थोरा सब म्यूटेशन होता है, और अकसमात यह सब चीजे उनके अंदर में आ जाती है, खेर उसके बारे में बात हम नहीं कर रहे ह हम बात करें 1453 इसमी की बात आग का अविसकार भी एक महत पूर्ण एतिहासिक घटना है और 1453 भी की घटना भी एक एतिहासिक घटना है इस समय क्या हुआ कि इस पुस्तुन तुनिया पे जो पहले से रोमन समराज अधिपत जमाए हुए थे इसाई धर्म के लोग अधिपत ज हो जाता है जो मुस्लिम समराज बनाते हैं उसका नाम है ऑटोमन और उन्होंने किसको नस्ट किया पुर्वी रोमन समराज को पुर्वी रोमन समराज को बैजेंटाइन समराज भी कहा जाता था तो इसको बैजेंटाइन समराज भी कहा जाता था इसको नस्ट करके यहाँ प कि इस छेत्र को उन्होंने ब्लॉक किया और कहा कि देखिए जो भी लोग इस वेस्टर्ण वाले लोग जो एसिया के तरफ व्यपार करेंगे भारत से या चीन से वह बहुत अधिक मात्रा में टेक्स देंगे तभी हम उनको जाने देंगे अस्थलिये मार्ग ही एक एक रास्ता था जिससे पश्चिमी एरोप में और एसिया में व्यापार होता था अब बीच में एक छेत्र आ गया दूसरे का अधिकार हो गया तो वह तो जाने नहीं देगा वह कहा कि भईया हमारे छेत्र से आपको जाने देंगे लेकिन बदले में आपको टेक्स देना होगा बहुत अ देते हैं कि जब कुस्तुन तुनिया पर तुर्कों का अधिकार हुआ तो यहां के अधिकांस जो जो कॉंस्टक्टिव माइंड के लोग थे जो दार्शनिक थे जो कलाकार थे जो बेग्यानिक दिमाग रखते थे वह भाग करके इटली चले आए इटली में कहां भागा है किसा की सहर है उसकते हैं Florence वह Florence में भाग है अब देखिए जो भाग है तो बहुत बड़ा एक क्रांथी हो वहां पे फ्लोरेंस में इटली में जब वह तर्कवादी लोग जब वह दार्शनिक लोग समझदार लोग जब भागते हैं और जब इटली के फ्लोरेंस नगर में जाते हैं तो वहां वह पुनर जागरन पैदा कर देते हैं क्या करते हैं एक सब्द है पुनर जागरन इसको आ नवेशन नहीं हो पा रहा था धरम का प्रभाव इतना जादा हो गया कि लोग खोजना ही छोड़ दिये थे जब किसी को जिग्यासा होती थी कि पृथिवी कैसे बना है तो उनको बस शिर्फ उनको बाइवल पर लेना होता था था बाइवल में मता दिया है कि जो इस्वर है ज इस समय ऐसा था न कि पृथिवी को चप्टी माल लिया गया कहा कि पृथिवी कैसी है चप्टी है वह ऐसी है और चप्टी ही नहीं बलकि अगर आप इधर से चलते हुए अगर लगातार कोड में चले जाएंगे तो एक ऐसा समय आएगा जब आप हचक से नीचे गीर के पाइदा होती है इन लोगों के द्वारा जब वो पढ़ते हैं युनान के और रोम्स के पुराने-पुराने किताबों को पढ़ते हैं जो पहले अनुवेशन हो चुका था जब भारतिये किताबों को पढ़ते हैं और वो के किताबों को पढ़ते हैं तब उनको अचानक से एक अंदर में इनलाइटमेंट होता है उसके अंदर में और वो चीजों को समझना चाहते हैं, खोजना चाहते हैं, तब जाकर के पुनरजागरन हो जाता है, यह होता है इटली में, इटली उससमें बहुत परसिद जगा था, व्यापारिक दृष्टी से बहुत संपन्द था, इस पूरे यूरोप में, अगर सबसे धनी अगर कोई था, तो इटली ही था, रोम के लोग, बहुत धनी थे, और वो बेपार भी करते थे, देखिए, यूरोपियंस लोग बेपार नहीं कर पा रहे थे, लेकिन रोम बेपार करता था इटली के लोग, इटली के लोग अपने जो है प्रकार का जलन पैदा होता है और साथ ही साथ वो जब इधर देखते हैं कि अर्भी लोग भी बहुत पईशावाले हो चुके हैं भारत से और चीन से बेपार करकरके इंडोनेसिया से बेपार करकरके तो उनकी जलन और ज्यादा बढ़ जाती है वो अब दो देशों से एक तो अर्भों से जलन करने लगते हैं दूसरा इटली से अब इस जलन के कारण वह अंदर ही अंदर जल रहे होते हैं अब जाते हैं कि अपने सुक से आदमें अपने दुख से उतना दुखी नहीं होता है जितना दूसरे के सुक से दुखी हो जाता है तो ये बेचारे लो उस क्रम में वह नएने छेत्रों की खोज की तरफ निकल पड़ते हैं उसी समय में आपको पता है कि धार्मिक सुधार आंदोलन भी चल जाता है क्योंकि पुनरजागरन होने से तो धर्म में भी सुधार होगा ना जो धर्म कह रहा था कि चीजों को मत देखो मत को जो सब कुछ बाइबल में लिखा हुआ है खाली उसको परलो और उसी से तर्क करो बस उसी में अपना काम करो लेकिन जब तर्क लोग करने लगे तो आपको पता है कि इटली में एक नाते नाम का व्यक्ति पैदा हुआ था इसने डिमाइन कॉमेडी नाम का किताब उसमें इसने पोप के बहुत सारे दुराचारों का उसने मजा कुराया था और उसने कहा था कि, इस तरह से लोग करते हैं, तो यह बहुत परसिद हुआ, साथ ही पेट्रोक पैदा हुआ उस समय में, मानवता वादि था, और मानवता वाद को लाने में इसका मौत पून योगदान था, इसलिए इसको कायाता है मानवता वाद का जनम दाता है पिट्रक मानवता वाद क्या होता है पहले देवताय हावी थे किसी भी चीज को करने के लिए धार्मिक चीजे हावी थी लेकिन मानव वाद कहता है कि मानव तो स्वैम में ही एक देवता है और मानव ही सब कुछ करने के के लिए उसको अधिकार मिलना चाहिए और मानव में सब एक दूसरे के समान होते हैं सब के अंदर की इंडिजिवेली Denise की रक्षा वोनी चाहिए सब के अंdर में अतनी समझदारी होती है और मानव जो है अपनी समझ के अनुसार ही इस ब्रह्मान के रचना करेगा और इस ब्रह्मान्द का अपना जो है वह किस तरह से समझे यह मानव के ऊपर निर्वर है इस्वर ने किसी चीज को बनाया नहीं है बलकि मानव ही है जो किसी भी चीज के अर्थ पैदा करता है उसके अंदर में तो इस तरह से मानवबाद भी एक बहुत महत्पूर्ण का निभाता है इस भगोलिक खोज के कर्मे में साथ ही साथ आपको हम बता देते हैं कि सामंतबाद का उस समय खात्मा हो रहा था सामंतबाद क्या है पुझी जमीन पर कुछ मुठी वर लोगों का अधिकार हो जाता है तो उसको बोलते हैं सामंतबाद का भी अंत हो गया सामं business करना चाह रहे है और पुंजीबाद का जिसको डो बजार औरी किताया है अब प्रके तरह माना बनाएंगे उसको बेचने के लिए भंडाय चाहिए जब पुनर जगरण 행 और से लिए इसको बेचना भी तो है कहीं ने कहीं पर तो बाजार भी चाहिए इसके लिए वह पूरे विश्ट में दौर परते हैं बाजार को ढूंडने के लिए और इससे साख का सरजन हो जाता है टैपीटल का सरजन होता है और उस साख से वह जौइंट स्टॉक कमपनिया बना लेते हैं जौइंट स्टॉक कमपनिया जब बनाते हैं तो वह एक आदमी मिलके नहीं बनाते हैं उसमें बहुत सारे साइकरों हजारों लोग सामिल होते हैं वो सब उसमें पुंजी लगाते हैं उसके शेयर को खरिदते हैं और वह शेयर होल्डर्स जो जो कमपनी है वह जा करके दूसरे दूसरे देशों में व्यपार करती थी और भाई साब आपको हम जनकारी के लिए बना देते हैं कि यह जो जॉइंट स्टोक कमपनियां है यह बहुत अधिक लाव कमाती रहती है कोई अधिक लिए उस कंपणी में पैसा लगा करके रात तो रात लक्षपती बन जाता था तो एक आकर्सन था लोगों का कि भाईया उसमें पैसा लगाओ और वह कंपनी जो है विस्ट में धूनेगी अपने जगों को वहां उपनी बेश स्थाबित करेगी वहां से जो लाव कमा आएगी उसमें आपका हिस्सा भी देगी इस तरह से खोज सुरू हो जाते हैं तो इस चीज़ को हम लोग समझते हैं कि कैसे कैसे क्या हुआ इस पूरे बैक्ग्राउंड को आपको समझे जोग्राफिकल डिस्कवरीज के और भी क्या-क्या कारण थे उसको भी आप समझ और मांचित्र क्या था सुध दिशा प्रछेफ था वह समुद्र में बहुत सारे लोग पहले जब यात्रा करते थे उनको दिशा का सही सही जनकारी नहीं मिल पाता था साथ ही साथ वह भटक भी जाते थे रास्ते को और अपनी जान तक गबाद देते थे लेकिन जब मर्केटर ने एक मांचित्र बना दिया उसमें सही दिशा दिखाने वाला तो इससे भगोलिक खोजे को बहुत जादा पृत्साहन मिला और लोग एक दूसरे छेत्रों की और दूर पर एक खोजने के लिए साथ ही साथ एस्ट्रों लैब नाम का एक यंत्र भी बनाया गया और भी लोग उसमें अक्षांस देशांतर पता लग जाता था तो उससे भी भगोलिक खोजे को पृत्साहन मिला साथ ही साथ और भी लोगों को मांसून के बारे में जानकारी वह जानकारी एरोपियंस के पास भी पहुँचा और मांसून को जानना बहुँ जरूरी है क्योंकि एसिया से वेपार करना है और मांसून को नहीं जानेंगे तो आप वेपार नहीं कर पाएंगे मौसम को तो जानना ही परेगा ने किस मौसम में कितनी बरसा होती है कब को साथ ही साथ उसके राजनिती को समझना होगा उसकी संस्क्र्थ और जानना होगा कि सारी जानकार में सबस्तंया पर आणे lecture कि हमको जब उपनिवे सस्थापित करना है दूसरे बिश्व को खोजना है तो यह सारी चीज हमको सोचना पड़ेगा और इसलिए जब खोजने के लिए निकलते थे अपने जहाज से तो उस जहाज पे तरह तरह के विग्यानिकों को बैठा लेते थे कोई जोगराफ़ होता थ कोई बाइलोजिस्ट होता था कोई भासा का विग्यानिक होता था सैनिक भी लेके साथ में चलते थे कहीं किस तरह से चीज़े आ जाएगी सामने और कैसे सामना करना पड़ेगा इन सभी चीजों के लिए वो स्ततर किराते थे और मैंने नाव का भी अभिश्कार किया उन्हो हो रहा था तो वो लोग को नाव को एकदम अच्छे रंग से परिस्क्रिद रंग से और हलके नाव बनाने में मदद मिला और उस नाव के बदोलत भी वह बहुत दूर दूर तक की यात्रा कर सके साथ ही साथ आपको हम बता देते हैं कि एक कॉंसेप्ट चल ला था उस समय मे टॉलमी का दिया हुआ एक मांचित्र भी बनाया था टॉलमी ने टॉलमी रहने वाले थे बैसिकली कहा के टॉलमी युनान के आसपास के रहने वाले ये कुछ लोग कहते हैं रोम के रहने वाले थे कुछ लोग मिस्र में कहते हैं तो टॉलमी वहां के थे टॉलमी बहुत यात्रा करेंगे तो हम तो ऐसे ही पहुंची जाएंगे इधर एसिया के तरफ इधर भारत के तरफ लेकिन जब चलना शुरू करता है तो 90 दिन से भी ज्यादा दिन तक उसको जमीन ही दहीं दिखाई देता है तो लगता है कि नहीं प्रिथिवी इतनी बड़ी नहीं है उसकी बहुत बड़ा भी है उस समय जो प्रतलन था कि छोटा है तो ऐसा नहीं है दूसरी बात आप जानते हैं कि एक बैक्टी था जिसने कहा था हां टॉलमी नहीं कहा था जियो सेंट्रिक कंसेप्ट उसने क्या कहा था कि जो सौर मंदल है ना प्रिथिवी इसके केंद्र में है औ बलकि हमारा जो सौर मंदल है यह तो एक बहुत चोटा सा पार्ट है ब्रह्मांड का और उस सौर मंदल में एक सुर्य है उस सुर्य के चारोतरफ ग्रह परिकर्मा लगाते हैं उसकी बात एक दम सही थी उसके बाद ग्रह गती का नियम भी दिया गया केपलर के द्वारा ऐसे से उरोप में बहुत सारे अन्वेशन सुरू हो जाते हैं और साथ ही साथ इसका परिणाम क्या निकलता है वह देख लिए परिणाम निकला कि नैने उपनी वेश अस्थापित हो गया समराज जवाद क्या होता है उन्होंने अपने अपने जो जो चेत्र को खोजते थे उस च जिसमें समझा जाता है उसमें सांस्कृतिक वीविद्रताय बहुत होती है चेत्रों को मिला करके इसको आप याद रख रहेगा और वहा किसी भी छेत्र को अपने में लील लेने के लिए हमेशा ललाई तरहता है कि और बड़ा करना है और बड़ा करना है तो इस तरह से आजकल समराजवादी देश तोवा कोई नहीं रहा लेकिन हम लोग कभी-कभी चीन को कहा देते हैं कभी-कभी अमेरिका कभी कि समराजवादी है लेकिन अब उस तरह समराजवाद नहीं रहा जो उस जमाने में हुआ कर क्योंकि गंड़ना का फसल जो है उब जाने के लिए बहुत जादा सारीरिक मेहनत चाहिए और बहुत जादा धूप में ही होगा हुआ बहुत जादा गर्मी चाहिए उस नकटीबंदिया पौधाय हुआ तो यहां के लोग को ले जाये जाता था और यहां से खेती करवाये जाता था उसको तो दासपर्था भी शुरू हो गया गुलामों का खरीद वेपार शुरू हो गया साथ ही साथ पुंजी वाद की सुरुवात हो जाती है ज्यादा ज्यादा पुंजी लगाओ और उससे लाव लेकर आये थे और भी बहुत सारे चीजों पपीता लेकर के आये थे इस तरह से चीजे अफीम तो फैला दिया इन्हों ने पूरे ब्रिटेन ने पूरे चीन में चीन के से लोग आचरन करते हैं इन सभी चीजों का जो एक प्रकार से जोग्राफिकल डिस्कवरीज के कारण ही सब लोग जान पाए अगर नहीं होता यह तो लोग इस तरह इसको अपना लिया और इनका प्रभुत तो पूरे संसार में फैल गया आज भी देखते हैं पहले से ज्यादा यूरोपियन है कुछ लोग करते हैं अंग्रेजी चला गया लेकिन अंग्रेजी अभी भी है तो अभी भी है अभी लोग कपरे विस तरह से परहते हैं आचरन उस से करते हैं और चीजे तो अब उसी तरह से हो रही है ऐसे भी बैस्वीकरन चलना आए तो इसमें तो कोई भी अपना एकदम यूनिकनेस बना के नहीं रख सकता है सब एक दूसरे से परभावित होंगे ही होंगे अब देखिए अब इसमें डिसकवरी किस तरह से होते हैं रा से ज्यादा जोग्राफिकल डिस्कवरीज करवाते हैं दुनिया में पूर्तगाल से कुछ लोग चलते हैं फिर एस्पेन से भी कुछ लोग चलते हैं अब पूर्तगाल से कौन चलते हैं उसको आप समझ लीजिए तो देखिए पूर्तगाल से चलने वाले जो यात्री थे उ तर पूर्टगाल का निवासी था और उसने यहां से चलकर यह पूर्टगाल अबहता है यह यह है टो पूर्टगाल से चल already उसने ठोन आतर हे था लेकिन ज्याधा जफल नहीं सब्सक्राइब District चलता है उसका नाम था उसका नाम था बार्थोलोमियो डियाज यह बार्थोलोमियो डियाज ने क्या किया बार्थोलोमियो डियाज को भेजा गया कि आप छेत्रों को ढूंढिये रास्ता का ढूंढिये और भारत के तरफ से व्यपार करने वाले रूट को ढूंढिये ताकि ह अभी हम लोग ए explored कर सके तो वह जोइन चलता है फुर्दगाल और चलते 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 अफरीका कि इस एकतम फ्लूस को पर रोता है इसको बोल कि के वह जाता है कोई भी अस्खल कहंड जाए सासा का नहीं बढ़ता है यह जो यह जो आते हैं यहां पर यह जो क्या नाम है इसका बार्थोलोमी डियाज वह आगे जाधा दूर्व जाता है और उसरे की एक तरह से खोज कर ली थी फिरिपीएस के लिए ऐसा नहीं कि पहले नहीं था पहले भी था semic import को नहीं पाता था उनको मालूम चला इसलिए वार्थेलो wings डियाज को का जाता है के सोग खोजने वाला है अब हम आगे देखते हैं और आगे कौण क्या-क्या खोजता है कोलंबस के बारे में आप जानते होंगे अब कोलंबस को देखिए कि ओ क्या किया था कुलंबस जो था नवह रहने वाला कहां का था रहने वाला तो इटली का था हो लेकिन उसको भेजा किसने था इस्पेन ने एक्षुली कोलम्बस जो था ना वह जिग्यासु परविर्ति का आदमी था पैदा हुआ इतली में लेकिन जाकर के पूर्तगाल में रहता था लिस्वन में वह रहने लगा था अपने भाई के साथ उसका भाई बड़ा मानचीतरका लेकिन हुआ ऐसा कि जब वह उसको खोजने का एक परविर्ति सवार हुई कि हमको खोजना है विश्व को तो सबसे पहले इतली के सरकार को उसने कहा कि हम तो यहां के निवासी है आप मुझे सुविधाय मुहया कराइए संसाधन दीजिए और हम नएने छेत्रों की खोज कर तो इटली के लोग तयार नहीं हुआ फिर वो उसने पूर्दगाल को कहा कि भाई आप हमको मुहया कराइए संसाधन हमको नया छेत्र खोजना है इससे आपको भी फैदा होगा लेकिन वह तयार नहीं हुआ उसके बाद हार दार के जाता है इस्पेन के महरानी के पास इस्प बेला तयार हो गई और बोली कि ठीक है जाओ और सोचिए इसा बेला जो तयार हुई तो दुनिया किसके मुठी में गया इस्पेन ने एक बहुत बड़ा समराज अस्थाबित कर लिया था इस्पेन का भाग उदे होने वाला था सिर्फ कोलंबस के कारण अब कोलंबस क्या कि यहां से तीन जहाजों का घृह अर अपने साथ कुछ लोगों को लिया अपने साथ कुछ स्रेनिक को को लिया का जाता है और यहां से चला और चलते चलते वह पहुच गया अमेरिका में अब आप सोचिएगा कि कोलंबस जो है वह एक्षुली में आना चाहता था भारत के तरफ वह चाहता था कि भारत में जाएं और इस तरह से चीन और बगएरा इंडोनेसिया बगएरा की खोच करके हम लोट जाएं मेन मोटीव था भारत लेकिन वह भारत पहुंचा नहीं वह प पहुंची जाएंगे दूसरा ब्रहम उसमें था कि उसने किताब परा था इमेजियो मुंडी का किताब में लिखा था कि सारे अस्थल खंड जो है वह कहीं न कहीं जलिये छेतर से घिरे हुए है और जल जो है वह चारों तरफ से फैला हुआ है यानि कि जल के तरफ से आप कि पड़ी कम है तो उसको अंदाजा यह नहीं था कि इतना दिनम को लग जाएगा अश्थल देखा ही नहीं उसका पूरा खाना खराब हो गया खाना खतम हो गया जो जो पचाग को खराब हो गया था अब उसके जो उस पर ships रखर दिया का आकि कोलमबस को वापस चालिये लेकिन कोलम्बस वह आपस नहीं भागना चाह रहा था, उसने कहा, ऐसे जय से पुश्पा फिल्में देख रहे हैं ना, की जुखेगा नहीं, वो इस तरह से चलना है, उसने भी कहा, जुखेगा नहीं, जब तक खोजेंगे नहीं, छोड़ेंगे नहीं, उसके बाद वो आगे विटामिन सी के कमी से होता है विटामिन सी अगर कम हो जाए किसी के सरीन में सकर्वी नाम की बिमारी हो जाएगा वह क्या होता है उससे आपका हड़ी कमजोर हो जाएगा दात गिरने लगेगा मसुगरा फूल जाता है और आदमी चलने फिरने में असमर्थ हो जाता है और लग लेकिन इस्पेन की राणी उसको माफ कर देता है और चौती बार फिर वह आता है और उसके बाद बहुत बढ़े छेतर को फिर से अधिकार कर लेता है यहां पर इंका और एजडेक की सभेता को नस्ट वस्ट करकर के उस पर सासन स्थापित कर देता है इसलिए भाई साव आपको अगर आप पढ़ेंगे इसके पूरे इतिहास को तो पूरा मेक्सिको और दक्षिन अमेरिका पर जो है उसके अधिकांस छेतरफल पर स्पेन का अध वह यहां जन्दगी भर पर ही समझता रहा इस चेटर को और वह मढ भी गया लेकिन उसको पटा नहीं चला कि इंबिया नहीं तरफी होता है टीए उसका नाम है रिट इंडियन तो उसने उसी ने नामकरन कर दिया थoperation और चोटा चोटा-चोटा दूओं इसको आज इन्डिस पहले उसको बहुला याता था इस्ट इन्डिस मुला इसको लगता था कि हम पूरव ंञया और यह इंडिया इसप नहीं इस्ट नहीं को इस चेत्र को ँपा next to that public교art इस इससे लिदीज कोई देश नहीं है यह दीवपो का समूह है यहां बहुत सारे के तो इसको आप समझ गए हैं तो इसने वेस्ट इडीज की खोज कर दी उसके बाद क्या हुआ अच्छा ये चला कब था 1492 में यह असपस्ट हो गया अब इसके खोज से बाकी लोगों में भी पुर्तसाहन पैदा हुआ बाकी लोग भी इर्षिया करने लगे कि हम भी खोजेंग पुर्तगालवला पीछित के और रहेगा वास्को डिगावा कि तुम ढूंडो भारत के लिए रास्ता अब उसको पता था कि कोलंबस गलत रास्ते में चला गया तो हम सही रास्ता पकरेंगे इंडिया को ढूंडने के लिए वह क्या किया कि यहां से चलना शुरू किया आट यहां पे ढूड़ता है किसी भारतीयों को कि कोई मिल जाए जो हमको रास्ता बता दें कि भारत किस तरफ है यहां पे आते आते उसको 90 दिन लग जाता है और बहुत जादा संगर्श करता है इसमें भी वही चीज है इसके भी सैनिक विद्रोख कर देते हैं लेकिन दिरे-दिर यह मना लेता है उसके बाद सकर्भी नाम की भी मारी इसके भी नाविकों को हो जाता है इसके नाविक भी मारे जाते है कहा जाता है 90 से ज्यादा नाविक इसके मारे गए थे उसके बाद वह यहां पे एक अब्दुलमजीद नाम का वेक्ति उसको मिलता है जो वाकई में एक वास्ता बताने कांव भी करते रहता है। वास्तव तो वास्कों ढगाना किताब कहता है। इस तो बाद बाद तो एससे चोग करें च सकत ऽे खाना हुआ ह। वहां धूरता था किसी पर ताकते रहता था तो कोई का रहे पागल है कि आई लगातार देखते रहता लेकिन एक बेक्ती पर इसकी नजर पड़ी और उसके जब ऐसे देखा तो बेक्ती जो है फट सिना इसको देखा आँख में आख जाल के कावा बस टोक दिया उसको इसको ल जमोरीन जमोरीन ने इसको सवागत किया बहा है बहुत अच्छा आप आगये आये हम से वेपार करें और यहां से कुछ समान को ले करके और विए समान को ले करके मसालेब सो करके पुर्दगा battery लट गया और ईसने अपनी पुंजी जितना उसने आया था इस यत्रा में जितना खर्च हुआ था उसका 60 गुना ज्यादा रकम उसने कमाया उसको बेच करके उतने मसालव के बेच करके तब कहा ये तो बहुत ज्यादा लाव मिलेगा इंडिया से बेपार करने में तब यहां से लोग चलना शुरू करते हैं और भी उसके बाद डेनमार्क वाले लोग चलते हैं फ्रांसी चलते हैं एक दम हो लग जाता है पुआ इस यहोता है और। अकर बैस्ट कान कलते हैं विशंव का नक्षा को बदल के रहे थे एक समराजवाद को पैदा कर दिया था बासको डिगामा एक कि फैल पेली तो बहुत बड़ा एक क्रांटी पैदा कर दिया था इस छ ही देख़ें अब थोटा तो बहुत और भी यहां पर ब्राजिल आप देखें डियकल किया था उसका नाम था कैबरल इसाथ हो टी रही और नॉर्फ खोजा गया साउथ पोल को खोजा गया कौन-खूज को खोजा है उसका चार्ट में आप देख लिए प्रावबु submit उसमें हमने की लिखा एक अफ्रिका के एकदम तक्षिन में 1487 में बार्थोलोमियो डियाज जो की पुर्तगाल का ही रहने वाला था नेशनलिटी उसकी वही थी और पुर्तगाल नहीं उसको भेजा था और उसने केप ऑफ गुड़ोप की खोज किया था दूसरा अमेरिका उसकी खोज किया 1492 में इतली का लेकिन उसको इस पेन ने भेजा था खोजने के लिए तो इस पेन के लिए उसने समराज अस्थापित करवाया था उसके बाद आपको सी रूट ऑफ इंडिया भाया केप ऑफ गुड़ोगों यानि कि समुद्री मार्ग की खोज किया था यह पुर्तगाल का रहने व उसी ने किया था और पुर्तगाल के द्वारा ही स्पॉंसर्ड भी था उसके बाद एस्ट्रेट ओफ मैगलन मैगलन जो है पंद्रों सो बीस इसपी में उसने स्टेट ओफ मैगलन का है साउथ अमेरिका के कदम डक्षिन में है आप देखेंगे ने यहां पे साउथ अमेरिक का चक्कर लगाया था इसको काया था है पूरे बिस्व की परिकर्मा करने वाला अगर कोई बैखती है तो मैगलन ही है इसने फिलिपिन्स दूइप पर भी जाकर के कबजा किया था और फिलिपिन्स का नामकरन राजा फिलिप के नाम पे कर दिया था फिलिप दूइतिय था और बिर्टेन के द्वारा ही sponsors था तो इसने उस्टलिया की खोज कि देखी जेमस कुक बहुत महतिमुन खोज किया था इसने जब अपने साथ चला तो उसके साथ प्रकृति बेग्यानिक, जलवायू बेग्यानिक, मिर्दा बेग्यानिक, भासा बेग्यानिक उसने अपने साथ बहुत सारे लोगों को लेके चला और कहा जाता है कि ब्रिटेन के लिए जीता नहीं वैलकि ब्रिटेन को वहां पे अधिपत जमाने के लिए उसने रास्ता बना दिया और बाद में ब्रिटेन आकर के ऐस्टेलिया पे कब्जा भी करता है ये तो आपको पदा उसका उपनी वेस भी बनाता है और वही नहीं, जेम्स कुक जब अस्टेलिया जब पहुचता है, तो अस्टेलिया के मूल निवासियों को पूरी तरफ भी स्थापित कर देता है, वहां के मूल निवासियों को भगा देता है, और वहां सब लोग जंगल की तरफ भाग जाते हैं, कुछ लोग पहारों की कर देता है यह पूरे की पूरे ब्रिटिश और यूरोपियंस तो और साथ ही साथ एको सिस्टम को भी बदल के रख देता है और लेकिन वहां एक नई सवेता की शुरुवात भी कर देते हैं यह लोग जा करके तो इस तरह से जेम्स कुक एक और महत्पूर्ण काम किया था उसने क्या किया था कि उसने स्कर्वी नाम के विमारी का इलाज भून लिया था इलाज कैसे दूड़ा था इसने नहीं दूड़ा था एक चुली हुआ क्या था कि इसने अपने नाविकों के साथ बहुँ सारे खटे गोभी लेकर लिए चला था और वह अपने नाविकों को लगातार कहते रहा था था कि डेली इसका सेवन करो खाओ उसमें विटामिन सी होता है विटामिन सी जब शरीर में रहेगा तो इसकर्वी नाम की विवानी नहीं होगी और कोई मरेगा नहीं तो इसने एक तरह से खोज कर लिए कि जब यात्रा किया था उस समय तक कम से कम 20 लाख लोग 20 लाख नाविक अपनी जान गवा चुके थे इसे सकर्वी नाम की विमारी के कारण और कहा जाता है कि समुद्री यात्रा कर्मा बहुत कठिनाईयों से भड़ा हुआ होता था इसलिए कहा जाता है कि यह लोग जो है जि यह हम आपको अगले पार्ट में बताएंगे तब तक के लिए आपसे हम भीदा लेते हैं जय हिंद